नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल MP Basic Info पर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें सकते हैं तो ऐसा कौन सा magic है ऐसी कौन सी secret power है जो आपकी किसी भी wish को manifest कर सकता है दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है वह मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले जो condition होती है वो है आपका belief system अगर आपका belief system strong है तब आप कोई भी technique follow करिए आपको result 100% मिलेगा अब मैं आप आपको एक ऐसा time बता रहा हूँ कि अगर आप उस time पर ये technique करते हैं तो आपको अवश्य result मिलेगा बस आपको करना क्या है कि इस time को utilize करना है इस time को use करना है इस time के power को समझना है तो वह time क्या है ये जान लेते है टाइम है 11-11 लिकन ये 11-11 दिन के समय के नहीं रात के 11-11 य ये 11-11 जो आपकी जिंदगी बदल सकते हैं आपको जिस भी दिन ये वीडियो मिले आप उसी दिन रात से ये technique follow कर सकते हैं इसके लिए कोई day fix नहीं है जिस time भी ये वीडियो मिल रहा है आपको उसी दिन से इसे follow करना है हो सकता है जब आपको ये वीडियो मिले तब रात मे 11-11 हो चुके हो, तो आप next day की रात में 11-11 से ये टेकनिक फॉलो कर सकते हैं, अगर आप बहुत सारी rituals on ready सब कुछ करके ठक चुके हो, और आपको success नहीं मिल रही है, तो विश्वास करें, सिर्फ एक बार मेरे कहने से पूरे विश्वास के साथ इस टेकनिक को करके देखिए, क पूरे trust के साथ believe करते हुए follow करिये, तब खुद बखुद 100% आपकी वो wish पूरी होगी, खुद बखुद कोई भी wish चाहे वो कितनी भी बड़ी हो, काफी time से आप उसके लिए काम कर रहे हैं, और बहुत सारी अर्चन आ रही है, wish फुल्फिल होने में wish पूरी नहीं हो रही ह लगातार बहुत सारी रुकावटें आ रही हैं और आप हर चीज ट्राइ करके ठक चुके हैं, तो अब एक बार मेरे कहने पर आप लोग इस technique को जरूर कीजिए, हो सकता है अब आप यह कहें कि 11-11 पर ही क्यों कोई wish manifest करना जरूरी है, 11-11 मिनट में ही आपकी wish क्यों पूरी ह तो मैं आपको बता दूं कि रात में ये एक ऐसा divine time होता है, जब universe यानि ब्रह्मांड के सारे दर्वाजे खुले होते हैं, आपकी सारी इच्छाएं पूरी करने के लिए अगर इस time पर आप कोई भी चीज या कोई भी इच्छा मांगोगे तो वो जरूर पूरी होगी, और ये technique tried and tested है, वैसे तो इसके result उसी दिन ही मिल जाते हैं, लेकिन अगर आपको 24 घंटे में नहीं, तो 11 दिन में आपको इसके result जरूर मिलेंगे, आपकी कोई wish बहुत बढ़ी है, तो अब इसके results कितने जल्दी आपको मिलेंगे, ये सिर्फ आप पर depend करता है, क्योंकि जितना स्ट्रांग आपका belief system होगा, उतनी जल्दी आपको इसके result मिलेंगे, ऐसे में आपको ये technique 11 दिनों तक करनी है, और इन 11 दिनों में आपको इसका magic जरूर देखने को मिलेगा, 11-11 पर रात के समय में आपको ये technique करनी है, और सबसे important बात, जब भी आप इस technique को करे, उस वक्त आपका मन बिल्कुल शान्द होना चाहिए, कोई भी negative thoughts आपके दिमाग में ना हो, उस moment में आप बिल्कुल relax होकर ही ये technique स्टार्ट करिएगा, अब आपको करना बस इतना सा है, कि कोई भी एक white plain paper लीजिए, वैसे आप कोई भी paper ले सकते हैं, लेकिन try करिए कि plain paper हो तो बहु use कर सकते हैं, मतलब कि आपको black pen को avoid करना है, अब आपको अपनी कोई भी एक wish लेनी है, आपको एक बार में सिर्फ एक ही wish को pick करना है, आप एक बार में multiple wishes नहीं ले सकते हैं, एक बार में सिर्फ एक ही wish पर काम करना है, इसलिए एक बार में सिर्फ एक ही wish लीजिए, जैसे कि आपकी कोई विश बहुत टाइम से नहीं पूरी हो रही है, जिस विश को पूरा करने के लिए आप बहुत ही उतावले हो रहे हैं, तो आप पेपर पर जो भी आपकी विश है, उसको 11 बार लिखना है, जैसे कि अगर आपकी विश जॉब से रिलेटेड है, मनी से रिलेटेड है, न्यू हाउस या कोई एक्जाम मैरिज या किसी भी चीज से रिलेटेड है, तो आप अपने विश को 11 बार लिखेंगे कुछ, इस तरह से थैंक यू डियर यूनिवर्स, थैंक यू गॉड या जिन में भी आपका बिलीव है, जिनको आप मानते हो, उनको एड्रेस करते हुए ही लिखना है, तैंक यू डियर यूनिवर्स, मुझे मेरी मन पसंद ड्रीम जॉब मिल गई है, इस तरह से 11 बार लिखना है, कोशिश कर लिएगा, एक ही लाइन में आपकी विश आ जाए और सेम लाइन को ग्यारा बार रिपीट करना है आपको उसके बाद उस पेपर को अपनी तरफ दो बार फोल्ड करके अपने हरदय से टच कीजिए और उस पर अपना दाया हाथ रख कर फिर आखें बंद करिए ग्यारे सेकंड के लिए इस पेपर को अपने इश्ट को याद करिए उनका शुक्रिया अदा कीजिए पॉजिटिव वैल्यू फुल फेथ के साथ महसूस कीजिए कि आपकी इच्छा आपकी विश पूरी हो चुकी है उसके बाद इस बहुत छोटे से मंत्र को बोलना है ओम अंती रक्षय नमः इस छोटे से मंत्र को सिर्फ ग्यारह बार ही बोलना है अपने विश को पेपर पर लिखने के बाद इस पूरी टेकनीक में आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा ज्यादा से ज्यादा आपको पांच मिनट लग जाएंगे अब आप उस पेपर को अपने तकीय के नीचे रख कर सोचाईए ऐसा आपको ग्यारह दिनों तक लगातार करना है बस लिखना एक ही बार है और हर रोज उस पेपर को इसी तरह से एनरजाइजर करके अपनी विश को डीप विजुलाईज करना है और फिर ग्यारह बार मंत्र बोलकर वापस से उस पेपर को अपने तकीय के नीचे रख कर सोचाना है एक बार मैं आपको पूरा प्रोसेस रिपीट कर देता हूँ सबसे पहले आपको ग्यारह बार अपनी विश को लिखना है एक वाइट प्लेन पेपर पर फिर उस पेपर को दो बार अपनी तरफ फोल्ड करके अपने हृदय से लगाना है उसके बाद आपको अपना दाया हाथ उस पेपर पर रख कर अपनी विश विजुलाइज करनी है उसके बाद जो मैने मंतर बताया है उस मंतर को ग्यारह बार बोलना है अब बस आपको इतना करना है कि आपको ग्यारह दिनों तक सोने से जस्ट पहले यह करना है और आप करके देखो कि आपको इसके amazing results मिलेंगे आपकी कोई भी wish हो बस इस तरह से full faith के साथ इस technique को follow करिए फिर definitely आपकी विश पूरी होगी उसके बाद आप मुझे comment करके जरूर बताना कि आपको success मिली या नहीं लेकिन ये मैं आपको दावे के साथ बोल सकता हूँ कि आपकी इच्छा 100% पूरी होगी लेकिन किसी भी technique या ritual के लिए दो चीजों का होना बहुत जरूरी है पहला है faith और आपका believe दूसरा है आपको desperate के कारण अकसर मन में negative खयाल आने लग जाते हैं और यही negativity आपकी wish पूरी होने में obstacles का काम करती है इसलिए आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है अब universe को यह यकीन दिला दीजिए कि सब कुछ आपने उनके हाथों में सौंप दिया है जो करना है उनहीं को करना है फिर देखिए कैसे आपकी life में हर दिन magic होता है आप चाहे तो blue pen से अपने left body part पर भी इस magical divine number 1111 को लिख सकते हैं मिट जाने पर आप दोबारा लिख लीजिए ऐसा आप तब तक करिए जब तक आपकी इच्छा पूरी ना हो जाए तो आप इसे करके देख सकते हैं तो दोस्तों आप अपने अपने experience हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा इससे और लोगों में भी motivation आता है क्या पता आपकी success story सुनने से किसी की life का सपना पूरा हो जाए तो दोस्तों आपको कैसी लगी वीडियो comment section में ज़रूर बताना किसी की अपक्राइब कर भी किसी की से आता है झाल झाल